अगला जेफ्टर का नाम क्या है common size statement सावान अकार के विबरन ठीक है इसमें यह भी बहुत इजी है इसमें क्या इसका मत्तब 25 लाग टुटल खर्च हुआ इंकम कितना हुआ होगा 25 लाग नहीं इसमें क्या करना पड़ता है इसको 100% मानना पड़ता है इसको मानी 100% इसका मत्तब 100% है इसका इंकम बच गया आपका प्रॉपिट कितना हो गया 50% है इसका तो बस यह 100% में आपको इंकम इस्टेट्मेंट बनाना है और सेल्स को 100% है और बताना है सेल्स अगर 100% है तो कैसे कहा कहा कितना कितना परसेंट खर्च हुआ और कितना परसेंट प्रॉपिट हुआ पका यहीं कॉमन साइज सेट क्लियर है को सब्सक्राइब पाइज सेल्साथ और कीका कि यहां है respirator तो इसको नह strict यहां जाएगा उसको पर्लैपर नी वाहिए और इससे अपरीजन करते सब और सबकाशोट के तो तो ऑर। एग्यंट चइए आएगा कि उसी का नाहा है कौन से समझें कि नहीं कौन से समझें चलिए तो ध्यान दीजे पहले हम क्या करेंगे इसमें बोल रहा है एपसोलीट इमाउंट मतलब एक्जेक्ट इमाउंट क्या है रिवेन्यू फरम ऑपरेशन पचास लाग है लेस एक्सपेंसेज की टूटल एक्सपेंसे आगया प्रॉफिट व्यूटेक्स आ गया तो इसको लाइन को हटा दे रहे हैं तो इसको हटाने के बाद यह क्या है आप में जब सेल पचास लाग है तो मेरा इंप्लाइए एक्सपेंसेज बीस लाग है मतलब सौ में कितना यही ना वाट वाट इक्वल टू क्या आएगा कि पीस लाग इंटु हंडड डिवाइड वाइड वाइड शरीर भारी और वजन कम आ है पांच लाग बज़ास लाग कितना होगा है तो कितना होगा ध्यान दीजिएगा तो कांटिंगत कितना आएगा चालीज परसेंट पका किलियर है तो बहुत इस लिए बताना जाले पांच लाग तो यह कैसे निकाले समझ में आ रहा है आपर क्या फॉर्मूला लग रहा है कि इस कॉलम् बठाव इंटू हैं मुआ है थैस कॉल्म बटा इस अंड्रेड यह पंडी स बटा दिस इंटू हंडेड इस बटा इस इंटू हंडेड दी स प्रॉफित होता है इसी में अगर गॉवर्मेंट को टैंक्स भी देते हमाल लीजे 20 परसेंट तो 30 परसेंट में नीट प्रॉफित होता है किसा ही ने समझे है पका कि तो चेप्टर किसा लगा आपको इजी है तो यह तो यह लग वह करेंगा दिमाज नहीं लग रहा है अगं कि अभार गार है प्रॉफित है यह थी में समय सकत्वीरी दो है अगल है तो यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो और बताना पड़ता है तो जो 100% में इंकम हुआ, तो 100% में इंकम हुआ, 40% इंप्लाई नहीं गया, 10 में दोड़ एक्सिंट में गया, तोटल एक्सिंट गया, 15% हुआ, और मैनस के दिया राइट गया, तो अगर जो नॉर्मल इंप्रेटिंट में इंप्लाई इंप्लाई इसका बत्रव है कि वह चाप्टर अपने आप पे बहुत इंपोर्टेंट था, नहीं, चलिए, अगला कुस्चन, बलता है, फिलता है, फिलता है, एज दिखना के बन गया है, प्रूइसर, प्रूइसर, विए, फिल्डा फूइस, a statement of profit and losses for the year in the 31st month 2018 and 19 prepare a common size statement two-sale can be made, तो चार column हो जाया है, कोई दिक्कत थुड़ी है, दोनों का अलग- अलग, समझ दो गोस्टान है, पका, इसको 100% मान के एक column बना लेंगे, इसको 100%, इसके लिए एक कॉलम इसके लिए एक कॉलम पका, दुनों का मिजर कर देंगे, इसमें इसको 100% माल लेंगे, इसको 100% माल लेंगे, पका, हाँ, यहाँ पे देखिगा, दर इनकम भी है, ज्यान दीजेगा, इसमें क्या होता है, एक मिनट, नोटिस कीजेगा, दर इनकम है न, तो नोटिस की मुक्तली मतलब कहीं घटाआएं। इसको इंडेड़ पर्सेंहbooksुंद कहीं है ज़्याता लॉजिक शही हूना है बूणों को पूरा हंडेड़ जोड़ करके पर्सेंहें जयादा अच्छा है क्योंकि हम टोटल इंकम का कंप्रीजन सबसे करतें हैं। मिरा टोटल इंकम हुआ 100% हुआ कहा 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 गया पका लेकिद कहीं कहीं पर आपको सॉल में देखिया इसको 100% मान के बनाता है लोजिकली ज्यादा अच्छा किया रहेगा आप लोगों के लिए टोटल इंकम को हम लोग 100 मानेंगे रिवेन्यू फरम उप्रेशन को हम लोग 100% किसको मानेंगे हम लोग total income को मानेंगे फक्का यहां पर क्या किया है यहां पर इंकम को अलग माना और यहां पर कितना दिया आई 12 लाग दिया अधर expenses कहा गया यहां पर 12,00000 और भी expenses क्या नहीं बारा लाग इसको माना है 50% कर देते हैं तीस और बारा कि यह कैसे हो यह तो पुरा एंसरे उड़्टा लग रहा है रुख जाएए कन्फूज मत हुएगा देखे बीस लाग और तीस लाग है और अधर इंकम इतना है चौबीस लाग और यह है तो इसको हंडिट परसें माना इसको बीस माना 120 माना यह दस अरे उना तो बीस लाग नहीं था यह 30 लाग है अच्छा 17-18 यह वाला है यह एंसर पहले दिया है समझें आप समझेंगे नहीं इसका एंसर पहले है इसका अशर बात में उल्टा है और यहाँ पर देखे हैं यहाँ नाग को यहाँ दिखें कि आप 20 लाग को 100 परसें माना औ 100% मान के बना जाए अच्छा होता है उससी क्या होता है हम total income का compression total expenses देकर दोनों अपने आप में अपना अपना results देता है लोजी समझे हैं आप तो कहीं कहीं question में आपको यह भी दिखेगा जैसे normally sales को मानते है 100% लेकिन इसको भी मान के बन बना सकते हो गलत नहीं होगा पका तो उसके समय अपना पर क्या चेंज हो जागा यहाँ पर इसको 100% माना इसको 20% माना क्यों 20% माना इस 20% कहां से आया हाँ नहीं इसको इससे compression कर दिया नहीं समझे 4,00,00,20,00,00 into 100 तो 5-5 कट गया 25-100 और 5 जोगा 20 समझें आपके नहीं लेकिन क्या होगे कि इसका compression कोई तुक नहीं आया बनता तो है लेकिन कहीं कहीं पर अगर इसको माले 24 लाग को अगर हम 100% मान के बना थो तो मिरा एंशरा लगाता 24 लाग से करेंगे तो दोनों ट्रेंड में चलता है आपको दोनों में से गलत नहीं है बना वहाँ दिख रहा है तो ऐसा मसूझे का आपका गलत है इसमें क्या किया है है रिवेन्यू फॉर्म और समाना है तो आपका दो ऊप्सें पर रिवेनु फॉर्म और सब्सक्राइव कर सकते हैं कहीं पर होगा यह भी चलता है कि लिए यह तो समय स्राइब है एड चर्व यह स्टोभ वो ना हो रहा है अचर्ष बोले नहीं क्या दो अप्सन बता है मैं क्या नो अप्सम नो अप्सन क्या अबता है दो अप्सन है अलोक जी एक रिवेन्यू फ्रम ऑपरेशन को मान लेंगे और टोटल इंकम को दोनों को मान के बना सकते हैं और एक में टोटल इंकम 100% मानते हैं पक्का अगर यहां पर कोई मान के बनाया होगा तो गलत मस बज़ेगा वह ऐसे भी बनता है ठीक है चलिए सब्सक्राइब करेगा कोई दि फुलोईंग इंफॉर्मेशन स्प्रिपेर कॉमन साइज इंकम स्टेटमेंट रिवेन्यू फ्रम उपरेशन और अधर इक्सपेंसे यह नहीं जी है इस बेदो टो नहीं नहीं प्रिदिकर अ कि चार नंबर आवाज बहुत कम आ रहा है बहुत लोग बोल ले रहे हैं कि सैली कि फिर एक बलगता ना पड़ेगा नहीं बोलना सुरूगर सब चूप लग सब चूप लगा दे रहे हैं कुछ क्यों नहीं बोलते हैं आप लोग प्रिदू चौधरी साइमा साइना किसा किसे नेटवर्क पर उलब है मेरा सेर किसा नेटवर्क प्रॉब्लम है आफ का अब का अभी तरफ धाले नहीं को अच्छा नेटवर्क प्रॉब्लम को बोलेगा ठीक है आपका कि आलोग जी लोग अपर फिसे फिन अर्चिता साह ओड़ानेग्वर्णी प्रॉब्लम् संदया आई सब बीच बीच में रुक के आए है, रुक के आने लगता है, हाँ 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 हाँ, हमें बागाउट करेके लोगरा करते हैं झाल झाल खलका समोगा मिलता है बात शुरू आप लोगा नहीं अब अब आज के सारा आप लोगों ठीका रहा है सबको अब आज को अब आज को तो भाग गया चलिए नहीं आ रहा गाता हो रिकॉर्डिंग देख लिए ठीक है चलिए यहां तक समको समझ में आ गया कोई दिकत नहीं चार नमबर में सेल्स था कोस अब गूड सोल था अड्मिस्टिटिव सेलिंग एक्स्पेंसे जाज डबल कोई दिकत नो सर्ट चलिए आगे द्यान देजिए पांच नमबर यहां पर बोला है कि टोटल इंकम हो क्या किजे आप कॉमन बेस बना यह बोल दिया ना लग से इसका मतलब भी पॉसिबल है तो यहां पर क्या करेंगे कि रिवेन्यू प्रम उप्रेशन और अधर इंकम है कॉस्ट अप मेटिल कंजूम्ड है फैनाइस कोस्ट राधर इक्समेंस है जखाने का मतलब यहां किसको बेस मानेंगे जैस अन आस्सी पर सेंट मानें इसको बीस परसें तो टोटल डिविन में कितना होगा आपका फाटेशन अब यहां से कंपरीजन करेंगे हैं तो टोटल करेंगे तो कितना और तो वंच बढ़िस थूच़बर एस तो पच्विस लाग थाए कितना होगा भी परसेंट होगा पंदरव पंच बीस दो बाइस आइस पचास है बाइस पचास इन्टू हंड्रेड डिवाइड बाइड बाइप चीज आ नाइनटी परसेंट ठीक है किलियर है तो करने का मत्तों यहां पर देही दिया अलग से कन्फुजन किलियर कर दिया है तो नॉर्मल आप क्या किजिए को किन्यों क्या करेंगे हम बेस बना लेंगे पॉसिबल लाइवी अच्छा इंफोर्मेशन देता है तो बन जाएगा नो सर्थ यह सर्थ यह सर्थ नहीं बनेगा नहीं यह सर्थ उसमें बुलती यह सर्थ नेट्रों प्रवलम में बहुत खराब हो जादा है कभी-कभी कि यह सर्थ यह सर्थ यह सर्थ